नमस्कार दोस्तों मैं दीप्ति गुप्ता स्वागत करती हूं आप सभी का एक बर फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल परिक्षा प्लस पर आज की वीडियो में हम लोग डिसकस करने वाले हैं मैस के प्रिवेस एर कुश्चिन्स 2019 में जो आपका मैस का पेपर आया क्लियर है आप सभी को वीडियो की शुरुआत करने से पहले सबसे पहले मैं आपको बता दू हमारे एप पर कुछ बैचेश चल रहे हैं तो बहुत ही ऑप्टिमम फीस रखी गई है अगर आप सभी इन में इन्रोल होना चाहते हैं तो बेज जग आप इन दोनों नंबर्स प क्लियर है आप सभी को बात कर लेते हैं अब हम अपने कुश्चिंस की तो बिना टाइम को गवाएं हम लोग कुश्चिंस पर मूव करेंगे सबसे पहला कुश्चिन आपका जो है वो आपसे कह रहा है कि यदि एक आयत की लंबाई 60% बढ़ाई जाती है तो उसकी आयत की जो लंबाई है वो हम माले रहें हंडेड ठीक है अब 60% बढ़ाई जाती है तो 160 हो जाएगी है हो जाएगी अब इन्होंने बोला कि छेत्रफल अपरिवर्तित रहे है यानि कि छेत्रफल में कोई कमी ना आए हमें चोड़ाई में कितनी प्रसत कमी करनी होगी तो इन दोनों लुग आयत ओम लंबारे चोड़ाई होता है छोड़ाई कर इसे फिर लंबाय जी जी यह debates को तो चैदफल से निकलें के जाएगा और सो एक इसका तो निकाल लेते हमारा आज कर रहे हैं तो सबसे पहले हम दिफ्रेंस देखेंगे, डिफ्रेंस कितनी का आ रहा है? आपका 60 का आ रहा है ठीक है, इनीसियल आपकी कितनी थी? 160 थी, 60 वटे, 160 गोडा 100, बस इसी को solve कर लेंगे हमारा आणसर आजाएगा, एक जीरो से जीरो कर जाएगी, बचे का हमारा 600 वटे, 16, ठीक है 600 बटे 16, 600 बटे 16 को जब हम solve करेंगे तो कैसे आएगा 16 से इसको काट दो, 16 तिया 48, 48, 250, 28, 120 बचेगा 16 सत्य 112, फिर 8 बचेगा, पॉइंट लग जाएगा, 80 हो जाएगा 16, 85, 37.5% ठीक है, यानि कि उसकी चोड़ाई में जो आपको 37.5% की कमी करनी होगी, तब ही उसका चितफल अपरिवर्तित रहेगा क्लियर है आप सभी को, बात कर लिए ते कुश्चिन नमबर 2 की, कुश्चिन नमबर 2 आप से कह रहा है कि, यदि किसी घन के आयतन का संख्यात्मक मान, उसकी भुजाओं की फ़जाओं की योग के बराबर है, तो घन का कुल छेथफल यानी की प्रष्टिय छेथफल ग्याद कीजिए, ठीक है, कुल प्रष्टिय छेथफल है, याँप थोड़ी से मिस्टेक हो गई तो आप सभी इसको ध्यान रखेगा देखो गन का आयतन क्या होता है आप सभी को पते गन का आयतन हमारा क्या होता है एक सिकंड गन का आयतन हमारा क्या होता है एक ठीक है अब इन्हों क्या बोला आप से इन्होंने बोला है कि भाई उसकी भुजाओं की लंबाई की योग के बरावर होता है यानि कि अगर आप हम लोग बात करें कि घंग में जो हमारे फलक होते हैं वो कितने होते हैं इसका आइडिया होना चाहिए इसी से आपका एंसर आएगा ठीक है तो पहली से एक को तो फिर 12 को कितना हो जाएगा 12A हो जाएगा यहां से से एक अड़्चाट जाएगा तो हमारा क्या होता है 6a2 यानि कि 6 into a2 की value है हमारी 12 तो हमारा answer कितना आ जाएगा 72 72 है हमारा option number B clear है आप सभी को यानि कि 72 हमारा यहां से answer हो जाएगा I hope आपको इतनी बात clear हो गई होगी इसमें आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आई होगी ठीक है आप बस इसे कुल छेथफल नहीं है यह प्रस्टिए छेथफल है इतना याद रखना नहीं तो सवाल गलत हो जाएगा ठीक है बात कर लेते क्विश्चन नमबर थ्री की क्विश्चन नमबर थ्री आपसे कह रहा है कि 2018 में अमित का वेतन जो था वह एक लाग सॉरी इकाईदाई सैकड़ा हजार दस जार लाग एक लाग 26,500 रुपय था ठीक है अब 2016 से 2018 की बीच अमित का वेतन किमसा कितना बढ़ा है 10 परसेंट और पूछा है कि क्या था देखो सबसे पहले आपको मैं बता दूँ अगर किसी भी सवाल में अगर परसेंटेज इंक्रीज और डिक्रीज का सवाल आ रहा है दो जगे से तो आप उसमें नेट परसेंट चेंज का फॉर्मूला लगाईए ठीक है नेट परसेंट चेंज का फॉर प्लस वाइब ले लेंगे अगर धिक्षी हो रहे तो आप मैनस में एक्स या वाई ले लेगे ठीक है आप यहां से देख लेते पहले तो कि कितनी परसेंट उसकी वेतन बढ़ती है सबसे पहले उसकी 10% increase हो रही तो प्लस का 10 प्लस 15% increase हो रही 15 हो गया अब प्लस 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 रहेगा हमारा 15 दामन 1500 वटे 100 ठीक है 25 प्लस अब यहां से यह कट जाएगा 1.5 यानि की 26.5 इसकी वेतन increase हो यह clear है अब देखो पहले इसकी वेतन कितनी होगी 100% होगी अब इसकी वेतन कितनी increase होगी 26.5 तो टोटल कितनी हो जाएगी 126.5% इसकी वेतन increase हो चुकी है लेकिन 126.5 जो वेतन increase होई है यह किसकी value के बराबर है 126.500 के बराबर clear है आप सभी को इतने percent increase होई थी अब points से यहां पर 0 आजाएगा और यह काट दीजिए आप तो 1% की value कितनी आजाएगी आपकी? 1000 यही से 100% की value निकाल लेजे आपका answer आजाएगा 100 और 3-0 100 और 3-0 आपका answer यह हो जाएगा option number D clear है आप सभी को? बहुत ही आसान सवाल आसान तरीके से मैं आपको सवाल समझाने की कोसिस कर रही हूँ इसमें आप नहीं तो बहुत माथा पच्ची करेंगे और आप answer नहीं आएगा तो समझने की आप पूरी-पूरी कोसिस कीजिएगा बात कर लेते question number 4 की question number 4 आप से कह रहा है की दो संख्याओं का मासा और लासा 6 और 432 है एक संख्या 48 है दूसरी संख्या क्या है इसका फॉर्मूल आपको पता होना चाहिए SCF इंटू LCM बरावर पहली संख्या गुणा दूसरी संख्या है ठीक है अब आपका मासा दे रहे है छे LCM दे रहे हैं 432 पहली संख्या आपकी 48 दूसरी संख्या आपकी वाई छोवर 48 आठ से इसको कारदो 8 पंचे 40 और 3 आठ चो को 32 यानि की वाई की वेल्ली जो है आपकी कितने आगई 54 आपका option number D यहां से right हो जाएगा बात कर लेते question number 5 की question number 5 आपसे कह रहा है कि यदि महीने की 16 तारीख को 3 सुक्रवार पढ़ता है तो महीने के 44 मंगलवार की तारीख क्या होगी देखो तीसरा सुक्रवार 16 तारीख को पढ़ रहा है और चौथे मंगलवार की आपसे तारीख पूछिए आपको इसमें थोड़ा सा common sense लगाना पड़ेगा सबसे पहले हम लोग मन्त का पहला दिन निकालेंगे और फिर हम लोग चौथा मंगलवार निकालेंगे अब ये कैसे निकालेंगे देखो जो मन्त का तीसरा सुक्रवार है वो कपड़ रहा है थर्ड फ्राइडे कपड़ रहा है आपका जो थर्ड फ्राइडे है वो कपड़ रहा है 16 तारीक को ठीक अगर हम लोग सेकेंड फ्राइडे की बात करें तो कपड़ेगा वाई साथ दिन हम इससे माइनस कर देंगे 9 तारीक को पड़ेगा 1st Friday की बात करें तो कब पड़ेगा 7 दिन फिर से माइनस कर दो 2 तारीक को यानि कि 2 तारीक को पहला सुक्रवार पड़ेगा तो 1 तारीक को जो हमारा है वो कौन सा दिन पड़ेगा यहां से बताईए आप सभी ब्रैस्पतिवार पड़ेगा अब हमने निकाल ली कि भाई हमारा जो महीना है उसकी पहली तारीक को ब्रैस्पतिवार है हमें निकालना है कि चौथा मंगलवार कब होगा ठीक है अब हम लोग पहली तारीक को ब्रैस्पतिवार निकाल ली है अब हम लोग पहला मंगलवार निकालेंगे अगर तो पहला जो आपका मंगलवार है पहला मंगलवार है वो आपका कब आएगा ब्रैस्पतवार के बाद आप एड कर लीजे ब्रैस्पतवार सुक्रवार सनीवार रविवार सोमबार मंगलवार यह एक तारीक थी यह तीन थी ये चार थी ये पांस थी ये च्छह थी यानि कि छे तारीक को आपका पहला मंगलवार पड़ेगा ठीक clear आप सभी को आप इन्होंने पूछा है चोथा मंगलवार इस तारीक को साथ देन एड करते चले सब्सक्राइब सब्सक्राइब कोई बहुत बड़ी वात नहीं थी आप सभी को बात कर लेते कुश्य नमबर सिक्स की सिक्स में आप से पूछ रहे कि तिर्भुजा कार प्रिस्म में कितने सीर्स होते हैं ठीक है देखो सवाल थोड़े से डिफरेंट आये थे तो इसलिए ली जाती इसका एक फॉर्मूला होता है तू इंटू आधार में भुजाओं की संख्या आधार में भुजाओं की संख्या ठीक है अब टू इंटू तिर्भुजाकार प्रिम जो होगा उसमें आधार में भुजाओं की संख्या कितनी होती तीन होती है तो इसका आपका अंस यदि 10 रुपय में 6 केले खरीदे जाए, 6 रुपय में 4 केले बेचे जाए, तो हानी कितने प्रश्चत होगी, देखो, इसका एक छोटा सा फॉर्मूला होता है, वो मैं आप सभी को बताती हूँ कैसे किया जाता है, जब कोई भी मालो वस्तू है, A रुपय में B वस्तू दी जाए, ऐसे होता है, ठीक है, तो आपका जो फॉर्मूला निकलता है, उसमें पूरे अगर पूरे लेंदेन में प्रस्त हा नहीं है, प्रस्त लाप पूछा है, तो आपका जो फॉर्मूला होता है, वो होता है, आपका, B into C, minus, A into D, upon, फिर से, A into D, into 100%, बस इसमें आप व देखो, 10 रुपे में हमारे 6 के ले थे, 6 रुपे में हमारे 4 थे, तो B into C, यानिकी 36, minus, 10 into 4, यानिकी 40, upon, 10 into 4, 40, गुणा 100, फरस्त, ठीक है, अब आपका कितना आ जाएगा, minus का 4, 36 में से 40 जाएगा, कितना बचेएगा, minus का 4, upon 40, गुणा 100, ठीक है, इसको मैं यहां लिख देती हूं, minus का 4, बटे 40, गुणा 100, अब 4 से 10 जाएगा, 10 से 10 हो जाएगा, बरावर minus 10 प्रस्त, यानिकी आपकी 10 प्रस्त की है, जो वो पूरे लेंदेन में हानी होगी, आपका answer option number A, यहां से हो जाएगा, clear है, बात कर लेते हैं, question number 8 की, 8 आपसे पूछ रहा है की, 1 gram बरा पहली बात तो आपको यह चीज छोटे से ही पता होगी, कि 1 kilogram बरावर कितना होता है, 1000 gram, ठीक है, तो 1 gram की value आपकी कितनी आजाएगी, 1 बटे 1000 kilogram, 1 बटे 1000 को आप क्या लिख सकते है, 10 to power minus 3 kilogram, clear है, अब देख लो, 10 to power minus 3 किसमे B में है, तो आपका option number B यहां से सही हो जाएगा, यानि कि D number option में आपका भी सही है, ठीक है, 8 ता आपका हो गया, बात कर लेते है, question number 9 की, question number 9 आप से कह रहा है कि, 0.01 का whole square, 0.01 को पहले हम, 0.01 का whole square, प्रत्सत में कैसे लिखा जा सकता है, तो पहले तो हम इसको 1 upon 100, मतलब point अटा के 0 नीचे ले लेंगे, इसका whole square है, ठीक है अब इसको कैसे solve करेंगे, देखो, 1 upon 100 का whole square, और इसमें, प्रत्सत में solve करना है, तो क्या करेंगे, हम लोग 100 प्रत्सत लगा देंगे, तभी तो हमारा प्रत्सत में answer आजाएगा, है कि नहीं, तो अब इसको solve कर लो, 12 square है, तो 4,0 हो जाएंगे, into 100 प्रत्सत, 100 से 182, यानि क एक बटे 100 प्रत्सत, एक बटे 100 प्रत्सत आप देख लो, एक यह है, एक बटे 100 प्रत्सत, एक बटे 100 को आप क्या लिख सकते, 0.01 प्रत्सत, यानि कि 0.01 प्रत्सत ये भी है, तो A और D किसमें है, A और D, यानि कि option number D, यहां से आपका right हो जाएगा, clear है आप सभी को, बात क व्यूत्कृमों का अंतर आप से पूछा है, कोई दो संक्या है, मालो, A और A बरावर है 5, B बरावर है 36, ठीक है, व्यूत्कृम का अंतर आप से पूछा है, तो 1 अपॉन B, माइनस 1 अपॉन A की value आपको निकालनी है, तो यहां कितना आ जाएगा, sorry, A बरावर आपका कितना दिया है, 5, B बरावर आपका दिया है 36, ठीक, A, 1 अपॉन A, माइनस 1 अपॉन B की value निकालनी है, तो B माइनस A, अपॉन A भी हो जाएगा, अब इन्होंने बोला है कि दो संक्याओं का अंतर है 5, अंतर कितना है, 5, और आपका गुड़न फल कितना है, 36, तो 5 बटे 36 आपका राइट हो जाएगा, 5 बटे 36 आपका राइट हो जाएगा, बात कर लेते, कुश्चन नंबर 11 की, 11 आपसे कह रहा है की, कि यदि किसी कमरे की लंभाई को 10 प्रस्त कम किया जाता है, चोणाई को 20 प्रस्त कम किया जाता है, और उंचाई को 5 प्रस्त बढ़ाया जाता है, तो आयतन में कितने प्रस्टत का परिवर्तन आएगा आप देखो यह सवाल कैसे करेंगे देखो यह सवाल जो है यह भी आपकाTalk हम net percentage teに से सॉल्व करेंगे net percent change आपका सबसे सरल होनी होती जिससे आप percentage में चीजें निकाल सकते हैं कि किस तरीखे से इसमें माइनस मतलब नेट परसेंट बढ़ाया या फिर घटाया ठीक है तो सबसे पहले हम नेट परसेंट चेंज में दो वैल्यूस को लेते हैं इसलिए हम दो दो वैल्यूस को लेके इसका अंसर निकालने के कोसिस करेंगे सबसे पहले लंबाई को 10 प्रस्षत कम किया जाता है तो मैनस 10 हो गया चौणाई को 20 प्रस्षत कम किया जाता है मैनस 20, मैनस मैनस आपका प्लस हो जाएगा 20 दस अरम 200, 200 बटे 100 यानि कि मैनस का 20 दस 30 और प्लस का 2 ठीक, 100 से ये कड़ जाएगा तो मैनस का 28 प्रस्त तो पहले आ गया हमारा लंबाई और चोड़ाई को जब कम किया जाता है अब मैनस का 28 प्रस्त ये हो गया और 5 प्रस्त आपकी उचाई बढ़ाई जाती है अब इन दोनों में 8% चेंज लगा देंगे तो आपका क्या हो जाएगा मैनस का 28 प्रस्त ये बढ़ाया जाता है फिर प्लस मैनस मैनस 28 गुणा 5 बटे 100 ठीक 28 में से 5 जाएगा तो कितना बचेगा 23 सही है मैनस 58 44 चार पांस गुनी दस चार 14 बटे 100 यानि कि मैनस 23 और मैनस का आपका हो जाएगा 1.4 तो आपका मैनस मैनस ये एड हो जाएगा मैनस का 24.4 यानि कि 24.4 की आपकी टोटल आयतन में कमी आएगी 24.4 यानि कि option नमबर भी यहां से राइट हो जाएगा क्लियर है आप सभी को इसमें आपको कोई परिशानी तो होगी नहीं ओके चलो अब बात कर लेते हैं question number 12 की 12 आपसे कह रहा है कि 12 question आपसे कह रहा है कि किसी कमरे की लंबाई और चौडाई क्रमसा 15 मीटर 17 सेंटीमीटर और 9 मीटर 2 सेंटीमीटर है आप देखो कितनी confusing line लिखी है लंबाई आपकी पूरी इतनी दी है ठीक है और चौडाई आपकी पूरी इतनी दी है इसी में confused बहुत सारे लोग हो गए थे तो लंबाई आपकी कितनी हो जाएगी 15 मीटर 17 सेंटीमीटर एक मीटर वराबर आपका होता है 100 सेंटीमीटर यानि की 1517 सेंटीमीटर आपकी लंबाई हो गई ठीक है अब आपकी जो चौडाई है वो कितनी है चौडाई आपकी हो जाएगी 9 मीटर 2 सेंटीमीटर एक मीटर सो सेन्टिमीटर याने की 902 याने की 902 सेन्टिमीटर लंबाई ऑगी आपकी चौडाई हो गई किलिए आप देखो कम्रे की लंबाई हमें मिल गई चोडाई मिल गई अब हम कम्रे के 1st का जो छेतरफल है वो निकाल लेते हैं छेत वराबर क्या होता है लंबाई गुणा चोड़ाई यानि कि 1517 गुणा 902 आपका यह हो जाएगा कम्रे का छेत्रफल क्लियर है आप सभी को आई होप क्लियर होगा अब इसमें क्या करने आपको वर्गा कार टाइल्स की नियूंतम संख्या क्या होगी नियूंतम संख्या आपको निकालनी है जो उसमें वर्गा कार टाइल्स लगेंगे उसमें क्या होगा आपको इस वैल्ल्यू का मासा निकालना पड़ेगा ना क्योंक सेंटीमीटर 41 मैंने डैरेक्ट बता दिया है आप इसको खुद से निकालिएगा स्टीएफ निकालना आए हो आप सभी को आराम से आता होगा मैं इस टैब की स्क्रीन पे बहुत जादा नहीं आपको बता पाऊंगी इसलिए आप इसका स्टीएफ निकाल सकते पूरी प्रॉसे स्टीएफ निकालना निकालनी है न्यूंतरम सफे लिए क्षित स्टीएफ नषस नुंग इसको आप सॉल्व करके देख लीजिएगा आपको यहीं अंसर मिलेगा 814 यानि कि जो टाइल्स की नियुंतम संख्या है वो आपकी आजाएगी 814 क्लियर आपको 12 नंबर का आपको ऑप्षिन नंबर ए यहां से सही हो जाएगा बात कर लेते हैं कुश्चन नंबर 13 की 13 आप से 602 इसको गुडणफल की इकाई यंका आप से फूचा है ठीक है अब इकाई हैं कैसे निकालते हैं इकाई निकालने के लिए सबसे पहले जो आपको यह पावर होती है इसको आप 4 से भाह देतें सबसे पहले 4 से बहाग दीजिए 4 481 4 बच्चे का इतना आपका तीन सेश वच पहली बाद तो आपको पावर में 3 से यह तीन है तो दूंसी के प्रस प्रसत और हर्में पच्चिस प्रसत बढाते हैं तो संख्यां तीन बते पांच हो जाती है मूल भिन क्या होगी देखो अब इसका सबसे सरल और सिंपल तरीका मैं आपको बताती हूं उससे आपका एक मिनिट में इसका आंसर आजाएगा ठीक है बांकि आपको जो तरीका आता है वो वेल और गुड लेकिन अगर आपको मेरा तरीका पसंद आते तो आप इसको जरूर अ हें इसको हो तीन बटे 5 लिए अतुरा एं कि में बीस प्रस्चत की बढ़ाई बढ़ोतरी कर रहे हैं नहीं तो आप हर में इसको मतलब उल्टाघर के लिकते अगर आंसमें बीस प्रस्चत की का रहे हैं तो आप हर में 120 लिख देंगे Esp Last即 लिख सर्दा ठीकि नहीं तो पाँच पंचे चाले इस पांच अठे चाले इस पांच वटे आठ आठ आपका यहां से आंसर हो जाएगा तीक पांच वटे आठ यानि की उप्शन नमबर सी समझ में आया जो भी आपके भीन होगी वो लिख लो और अगर आप UNS में बढ़ा रहे हैं तो हर में बढ़ा के लिख दो 100 में अईड़ करके और अगर हर में बढ़ा रहे हैं तो UNS में बढ़ा के लिख दो 100 में अयड़ करके और इसको solve कर लो answer आ जाएगा बात कर लिए तो question number 15 और last question की लास्ट कुश्चन है आपका की आठ से पूर्ता विवाजित कौन सी संक्या है सबसे पहले इसके लिए आपको क्या आना चाहिए आठ का डिविजविल्टी रूल आना चाहिए तो आठ का जो डिविजविल्टी रूल है वो आपका कहता है की लास्ट के जो तीन अंक्य वो आपके आठ से विवाजित होने चाहिए ठीक अब हम देख लेते हैं सबसे पहले इसमें देखो आठ तिरग का 24 हो रहा है इसमें देखो 8 दूनी 16 और 6 यह नहीं हो रहा है इसमें देखते हैं 8 एकन 8 4 आठ चिंगर 40 यह भी हो रहा है इसमें 10 का option number D यहां से right हो जाएगा, clear है आप सभी को, तो आज की वीडियो में हम लोगों ने discuss की 2019 के 15 questions, I hope आप सभी को वीडियो पसंद आया होगा और questions समझ में भी आया होगे, कोई भी problem आती है, तो comment box में आप अपनी query डाल सकते हैं, उसको solve करने की पूरी और वीडियो को खतम करने से पहले हरवार की तरह आपको बता दूँ कि हमारे यहां एल्टी ग्रेट का बैच चल रहा है, अगर आप सभी कोई भी interested है, तो आप इन numbers पे call करके अपनी query को solve कर सकते हैं, और batch में admission ले सकते हैं, आप सभी को तो आज की वीडियो में इतना ही, बांकी मिलेंगे नेक्स वीडियो में, और questions लेकर के बांकी जो 15 questions है, वो में नेक्स पार्ट में लेके आऊंगी, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, आप सभी अपना खयाल रखेगा,